परिचय बच्चों, इस पार्ट में आप गुणंखंडों, गुणजों, महत्तम समापुवर्तक, लगुत्तम समापुवर्तक, एवं विभाजिता की नियम को समझेंगे. उद्देश संख्याओं को उनके अभाजे गुणंखंडों के रूप में व्यक्त करना, मासापा यानि महत्तम समापुवर्तक, एवं लासापा यानि लगुत्तम समापुवर्तक की गरना करना, गुणंखंड एवं गुणज. माली हीरा लाल, श्रीमती शर्मा की बगीचे में आठ गुलाब के पौधों की एक आयताकार पैटन बनाना चाहता है. वह प्रतियक पंग्ती में गुलाब के पौधों की एक समान संख्या, एक या अधिक पंग्तियों में बोने की योजना बनाता है. आईए हर संभाव पैटन को देखते हैं, जिसमें हीरा लाल आयताकार पैटन बना सकता है. हीरा लाल एक एकल क्षेतिज पंग्ती में सभी आठ गुलाब के पौधों को लगा सकता है. वह प्रत्येक पंग्ती में एक गुलाब का पौधा रखकर आठ पंग्तियां बना सकता है. इस प्रकार गुलाब के पौधों के चार संभव व्यवस्थापन हैं. आईए इन पैटन को निम्न संख्यानुसार व्यक्त करते हैं. बाई तरफ की संख्याएं पंग्तियों को दर्शाती हैं. एवं दाई ओर की संख्याएं प्रत्येक पंग्ती में गुलाब के पौधों को दर्शाती हैं. संख्याएं एक, दो, चार इवं आठ आठ को पून्तिया विभाजित करती हैं तथा कोई शेश नहीं बशता है अतहा वे आठ के गुणनखण हैं. एक संख्या के गुणंखंड वे संख्याएं होती हैं, जो उस संख्या को पूर्ण रूप से विभाजित करती हैं। आईए अब आठ और बारा के गुणंखंडों की सूची बनाते हैं। एक, दो, चार, और आठ, आठ के गुणंखंड हैं, एक, दो, तीन, चार, छै, और बारा, बारा के गुणंखंड हैं। अब आठ और बारा के गुणंखंडों की तुलना करते हैं। आप क्या देखते हैं? एक, दो, और चार, आठ और बारा, दोनों के गुणंखंड हैं। अतहा एक, दो और चार, आठ और बारा के सार्व गुणंदखंड हैं। आईए एक और संख्या, संख्या साथ के गुणंदखंड निकालते हैं। एक और साथ, साथ के गुणंदखंड हैं। साथ और आठ एवं साथ और गुणंध खंडों और गुणजों के गुण संख्याओं के गुणंध खंडों और गुणजों के कुछ विशिष्ट गुण होते हैं एक को जिस संख्या से गुणा किया जाता है वही संख्या प्राप्त होती है जैसे, एक गुणा दो बरावर दो प्राप्त होता है, एक गुणा तीन बरावर तीन, एक गुणा चार बरावर चार, एक गुणा पांच बरावर पांच प्राप्त होता है, एक प्रतीक संख्या को पून रूप से विभाजित करता है, अताहा एक प्रतीक संख्या का एक गु एक संख्या खुद को पून रूप से विभाजित करती है, जैसे दो भाग दो करने पर एक प्राप्थ होता है, तीन भाग तीन बराबर एक, चार भाग चार बराबर एक, अता है एक संख्या खुद का एक गुणन खंड होती है, एक संख्या को पून रूप से विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या वह खुद होती है दो को पून रूप से विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या दो है इसी प्रकार तीन, चार, पाँच और छै वे बड़ी संख्याएं हैं जो क्रमशा तीन, चार, पाँच और छै को पूर्ण रूप से विभाजित करती हैं अतहा प्रतेक संख्या खुद का सबसे बड़ा गुणंखंड होती हैं एक संख्या के गुणंखंड एक और उसी संख्या की बीच की संख्याएं होती हैं उधारण के लिए आईए चटीस के गुणंखंडों को देखते हैं एक, दो, तीन, चार, छै, नौ, बारा, अठारा और चटीस, चटीस के गुणंखंड हैं आताहा एक संख्या के गुणंखंड गणनिये एवं सीमित होते हैं एक संख्या का एक से गुणा करने पर वही संख्या प्राप्त होती है उधारण के लिए दो गुणा एक बराबर दो प्राप्त होता है तीन गुणा एक बराबर तीन चार गुणा एक बराबर चार इसी प्रकार पांच गुणा एक बराबर पांच प्राप्त होता है अताहा प्रतेक संख्या फुद का गुणा जोती है एक से बड़ी अन्ने सभी संख्याओं का एक संख्या के साथ गुणन फल खुद उस संख्या से अधिक होता है संख्याओं का वर्गी करण संख्याओं को निम्न प्रकार से वर्गी क्रेत किया जा सकता है आभाज्य, भाज्य, सम और विशम आएए उन्हें एक एक करके देखते हैं संख्या साथ पर विचार करते हैं चलिए इसके गुणंखंडों की सूची बनाते हैं आएए कुछ और संख्याओं एवं उनके गुणंखंडों को देखते हैं इन संख्याओं के बीच क्या समानता है इन सबी संख्याओं के केवल दो गुरंद खंड हैं एक और वो संख्या खुद वह संख्याएं जिनके केवल दो गुरंद खंड होते हैं यानि एक और वो संख्या खुद अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं एक एक अदुईतिय संख्या है जिसका केवल एक ही गुरनखंड होता है एक या वो संख्या खुद इरातोस थीन सिनामा के एक यूनानी गणी तक ये एक से एक सौ के बीच की अभाज संख्याओं का पता लगानी के लिए एक सरल विधी तयार की थी चलिए इस विधी को देखते हैं हम दस कॉलम की एक तालिका बनाते हैं प्रथम कॉलम में हम एक से लेकर दस तक की संख्याओं की सूची रखते हैं दूसरी तालिका में हम ग्यारा से लेकर बीज तक की संख्याओं की सूची रखते हैं आगे भी इसी प्रकार संख्याओं रखते हैं इस प्रकार अंतिन कॉलम में हम 91 से लेकर 120 संख्याओं को रखते हैं। हम उन संख्याओं को काड़ देते हैं जो अभाजे नहीं हैं। एवं उन संख्याओं पर घेरा बनाते हैं जो अभाजे हैं। एक अभाजे नहीं है क्यूंकि इसका केवल एक गुणनखंड है। एक अभाचे संक्या है, क्योंकि इसके ठीक दो गुणन खंड हैं, हम इसपर एक खेरा बनाते हैं, हम दो के सभी गुणजुं को कार देते हैं, तीन अभाचे है, हम इसके चारों तरफ एक खेरा बनाते हैं, हम तीन के सभी गुणजूं को काड़ देते हैं हम यह प्रक्रिया तब तक जारी रखते हैं जब तक की एक से लेकर सौ तक की सभी संख्याओं पर घेरा ना लग जाए या फिर उन्हें काट ना दिया जाए इस तालिका को इर्टोस थीन्स की छलनी कहा जाता है आत्म मूलियांकन स्तंभ का में दिये गए विवरणों का स्तंभ बा में दी गई संख्याओं के साथ मिलान कीजिए विभाज्यता की जांच एक संख्या दूसरी संख्या से पूर्टिया विभाज्य कही जाती है यदि विभाज्य संक्रिया से कोई शेश नहीं बश्टा हाला कि वास्तविक विभाजन द्वारा विभाज्यता का निर्धारन करने में काफी समय लगता है अताह 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 और 11 द्वारा संख्याओं की विभाज्यता की जांच करने के लिए विभेन परिक्षणों को तैयार किया गया है आइए एक एक करके उन्हें देखते हैं कुछ संख्याओं पर विचार करते हैं 40, 34, 78, 36, 32 आइए इन्हें दो से विभाजित करते हैं दो इन सभी संख्याओं को पून रूप से विभाजित करता है एवं कोई शेश नहीं बश्टा है आइए कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं 51, 45, 37, 89, 33 चलिए इन्हें भी दो से विभाजित करते हैं दो इन सभी संख्याओं को पून रूप से विभाजित नहीं करता है तथा सभी स्तितियों में एक शेश बचता है इससे ये स्पस्ट है कि सभी संख्याओं यानि वे संख्याओं जो दो, चार, छे, आठ या शूने पर समाब्द होती हैं वे दो से विभाज्य होती हैं चलिए कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं 27, 36, 45, 54, 63 आईए इन्हें तीन और नौ से विभाजित करते हैं तीन और नौ उन्हें पून रूप से विभाजित करते हैं और कोई शेश नहीं बशता है अब चलिए प्रतेक संख्या के सभी आगे वाले अंकों को जोड़ते हैं आप क्या प्राप्त करते हैं? प्रतेक योगफल तीन और नौ से विभाज है चलिए कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं आईए इन्हें तीन और नौ से विभाजित करते हैं योगफल तीन और नौ से विभाजित करते हैं चलिए कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं 20, 35, 45, 50, 60 आईए इन्हें पांच से विभाजित करते हैं पांच इन सभी को पूर्ण रूप से विभाजित करता है अब संख्याओं के अंतिम अंकों को देखे, वे या तो पाँच हैं या शुन हैं इन संख्याओं पर विचार करते हैं, नबे, पचास, साथ, सत्तर, चालीस आईए इन्हें दस से विभाजित करते हैं दस इन्हें पून रूप से विभाजित करता है सभी संख्याओं जो दस से विभाजित हैं, वे शुन्य पर समाप्त होती हैं कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं शेयालीस, तिहत्तर, नबासी, बाहत्तर, इक्यावन ये संख्याओं ना तो पांच से विभाजित हैं और ना ही दस से इन में से कोई भी पांच या शुन्य पर समाप्त नहीं होती है अता हम कह सकते हैं कि यदि एक संख्या के अंदिमंग पांच हो या शुन्य हो तब वह संख्या पांच से विभाजित होती है और यदि एक संख्या का अंदिमंग शुन्य है तब वह संख्या दस से विभाजित होती है चलिए, अब कुछ और संख्याओं पर विचार किया जाए 9383 7986 8382 दाएं से शुरू करते हुए विशम और समिस्थानों परिस्थेत अंकों को अलग-अलग जोड़िए योगफलों के बीच का अंतर या तो शुन्य होगा या ग्यारा होगा जो की दोनों ग्यारा से विभाजे हैं कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं 4231 योगफल कामतर 4 और 1 है जो की ग्यारा से विभाजे नहीं है अब संख्या 16 पर विचार करते हैं 8 16 को पून रूप से विभाजित करता है 8 2 और 4 के गुणन खंड भी 16 को पून रूप से विभाजित करते हैं अताहा हम कह सकते हैं यदि एक संख्या दूसरी संख्या को पून रूप विभाजित करती है तब इसके आत्म मूलियांकन सही विकल्प को उठा कर उसके संगत स्थान पर रखें अभाजे गुणन खंडन एक संख्या का गुणन खंडन एक संख्या को उसके गुणन खंड के रूप में व्यक्त करना है इस प्रकार अर्थालीस को बारा गुणन चार के रूप में व्यक्त करना गुणन खंडन है इसी प्रकार छै को तीन गुणन दू के रूप में लिखना भी गुणन खंडन है लेकिन दोनों के बीच एक अंतर है 48 के गुणंखंड भाचे हैं, जबकि 6 के गुणंखंड अभाचे हैं एक संख्या को उसके अभाचे गुणंखंडों के गुणंफल के रूप में व्यक्त करना अभाचे गुणंखंडन कहलाता है आईए कुछ संख्याओं पर अभाजे गुणंखंडन का प्रदर्शन करते हैं 48 वराबर 12 गुणे 4 12 तीन गुणे 4 है इसलिए 48 को 3 गुणे 4 गुणे 4 के रूप में गुणंखंडित किया जा सकता है 4 दो गुणा 2 है इसलिए 48 को 3 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 2 के रूप में गुणंखंडित किया जा सकता है 48 को अब उसके अभाजे गुणंखंडों में व्यक्त किया गया है अभाजे गुणनखंडनों को गुणनखंड विरक्ष की सहयता से चित्रिये रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है अभाजे संख्याओं से विभाजन की पुन्द्र वृत्ती करते हुए बड़ी संख्याओं को अभाजे गुणनखंडित किया जाता है जब तक की भागफल खुद अभाज्य संख्या प्राप्त नहीं हो जाता। आईए विभाजन विधी द्वारा 430 का अभाज्य कुणनखंडन करते हैं। सर्वु प्रथम हम 430 को अभाज्य कुणनखंड दो से विभाजित करते हैं। ततपश्चात हम भागफल 215 को अभाज्य कुणनखंड पाच से विभाजित करते हैं। एवं भागफल 43 प्राप्त करते हैं। चुकि 43 एक अभाज्य कुणनखंड है। 43 से विभाजित करने पर भागफल एक प्राप्त होता है। 430 को अभाजे गुडन खंडों के गुडन के रूप में व्यक्त कीजिए अभाजे गुडन खंडनों के प्रयोग अभाजे गुडन खंडन दो महतपूँ प्रयोगों के लिए लिया जाता है वे निम्न की करना करने के लिए हैं मासापा यानि महत्तम समापवर्थक एवं लासापा यानि लगुत्तम समापवर्थक मासापा महत्तम समापवर्थक यानि मासापा दो या अधिक संख्याओं के सभी सार्व गुणनखंडों में सबसे बड़ा गुणनखंड होता है आईए बारा, पंद्रा एवं अठारा का मासापा निकालते हैं बारा बराबर तीन गुणे चार, पंद्रा बराबर तीन गुणे पांच, अठारा बराबर तीन गुणे छे यहां सार्व गुणनखंड तीन है अतहा 3, 12, 15 एवं अठारा का मासापा है आये, अब एक अभाज्य गुणन्खंडन के प्रयोक से 36, 45 एवं 90 का मासा पाग ग्याद करते हैं 36 पराबर 3 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 2, 45 पराबर 3 गुणे 3 गुणे 5, 90 पराबर 3 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 5, 36, 45 एवं 90 के अभाज्य गुणन्खंडों का बारीक निरिक्षन हमें ये बताता है कि सभी तीनों संख्याओं में 3 गुणा 3 माजूद है अता 3 गुणा 3 बराबर 9, 36, 45 एवं 90 का मासा पाग है आईए एक वास्तविक जीवन की परिस्थितियों को देखते हैं जहां मासा पा का प्रयोक किया जाता है एक आदमी एक ही रस्षी से 40, 65 और 80 फीट कहरे तीन कुओं की गहराई मापना चाता है रस्षी की अधिक्तम लंबाई क्या होनी चाहिए? जो तीनों कुओं की गहराई को मापने के लिए पूर्णत्या प्रयाब्ध हो तीन कुओं की गहराई मापने के लिए रस्षी की लंबाई को तीनों गहराई का गुणन खंड होना चाहिए इसके अत्रिक्त इसे मासापा होने चाहिए ताकि गहराई को प्रयत्रों की नियुनतम संख्या में मापा जा सके आईए तीन गहराईयों को उनके अभाज्ये गुणंध खंडों में व्यक्त करते हैं चालीज बराबर दो गुणे दो गुणे दो गुणे पांच, पैंसट बराबर तेरा गुणे पांच, असी बराबर दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे पांच, मासापा बराबर पांच है अता, रसी की लंबाई लासापा लगुत्तम समापवर्तक लगुत्तम समापवर्तक लासापा दो या अधिक संख्याओं के सभी सार्व गुणनखंडों में सबसे छोटा गुणनखंड होता है आये 10, 12 और 25 का लासापा निकालते हैं 10 के गुणनखंड हैं 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 इत्यादी 20 के गुणनखंड हैं 20, 40, 60, 80, 100, 120 इत्यादी 25 के गुणनखंड हैं 25, 50, 75, 100, 125, 150 इत्यादी 10, 20 और 25 का प्रथम सार्व गुणनख 100 है आताहा 10, 20 और 25 का लासापा 100 है लासापा की गणना करने की सबसे सरलतम विधी अभाजे कुणनखंडन विधी है आईए 16, 24 और 32 के लासापा की गणना करने की विधी का प्रयोग करते हैं अभाजे कुणनखंडन विधी में अभाजे कुणनखंडों से तीन संख्याओं को विभाजित करना समिलित है जब तक भागफल एक ना मिल जाए आईए हम सबसे छोटे अभाजे कुणनखंड से शुरू करते हैं जो की तीन में से एक संख्या को विभाजित करता है दो सबसे छोटी अभाजे संख्याए हैं जो 16, 24 और 32 को विभाजित करती है आईए भागफल को चार और दो से तब तक विभाजित करते हैं जब तक कि किसी भागफल को दो से विभाजित करना संभव ना हो। अगला सबसे चोटा अभाजे गुणनखंड जो भागफलों एक, تीन और एक में से किसी एक को विभाजित करता है, वो तीन है। सभी भाजकों दो, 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 दो और तीन का गुणा करते हैं, अता लासापा बराबर दो गुणा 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 तीन जो की 96 है। आए, वास्तविक जीवन की परिस्थितियों को देखते हैं, जहां लासापा का प्रयोग किया जाता है। 10. बी, आत्म मूलियांकन, स्तंभ आ में दिये गए, विवरणों का स्तंभ बा में दी गई, संख्याओं के साथ मिलान कीजिए। सारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संख्येप में तोहराएं। एक संख्या का गुणंखंड, उस संख्या को पून रूप से विभाजित करता है। सह अभाजिय गुणंखंडों का सार्व गुणंखंड एक होता है। एक संख्या के गुणंखंड सीमित होते हैं। एक संख्या के गुणज, एक संख्या के दूसरी संख्या के साथ गुणन फल होते हैं, एक संख्या के गुणज असीमित होते हैं, अभाजे संख्याओं के केवल दो गुणन खंड होते हैं, भाजे संख्याओं के दो से अधिक गुणन खंड होते हैं, एक ना तो भाजे संख् एक संख्या को उसके अभाजे गुरंखंडों में व्यक्त करना उस संख्या का अभाजे गुरंखंडन कहलाता है लगुत्तम समापुवर्तक मासापा, दो या दू से अधिक संख्याओं के सभी सार्व गुणंखंडों में सबसे बड़ा होता है। सबसी छूटा होता है